हाई अबरीवान वेलकम तो माई चैनल ये देखिए ये बैग हमने बनाया है और इसके लिए एक मैम है तो काफी बहुत जादा रिक्वेस्ट उन्होंने की थी और कई रोज से वो पूझ रही थी मुझसे मैम बैग बना नहीं बना मैम बैग कब बनेगा बैग कब आएगा ले जो ऊईन लगी है तो यह 200 ग्राम उँन में लेकर आई थी और इसके लिए रनदार से काफी बड़ा बच भी गई है तो मुझे निर्ज है कि 150 ग्राम ही अईसाइड इसमें अउन लगी होगी काफी उन दोनो में से जाल कावीं 100 ग्राम में लाई थी यह 500 ग्राम थी तो दो बना सकते हो वैसे काफी अच्छा बैग ये बना है आप इसकूल बैग ना होकर ये तो अगर हम लोग भी अपने लिए रखेंगे तो बहुत ही सुन्दर ये बैग बना है वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें वैसे पसंद आने वाली बात इसमें बहुत ज्याद इसमें सफाई भी बहुत ज़्यादा आई है और ये देखिए यह हमारी बैक साइड है और ये फरंट साइड है तो इसमें मैंने मैगनेट का बटन है ये बटन मैगनेट वाला लगाया है आप चाहें तो आप इसमें वैसा बटन भी लगा सकते हो बड़े बटन जो मैंने आपको काफी बता हुए हैं तो अगर आपने बनाए हैं तो ठीक है नहीं तो इसके लिए आप बोलेंगे तो मैं यह भी डिजाइन आपको बता दूँगी इस बैक को बनाने के लिए मैंने दो करोशिय का यूज किया है एक करोशिया 4.00 mm का है और यह वाला करोशिया मेरे पास में 3.75 mm का करोशिया है तो इसके लिए यह वाली उन बहुत मोटी थी तो यह मोटा वाला करोशिया मैंने यहाँ पर यूज किया है फिर यह वाली उन लाइक करने से जैसे आप लोग लाइक करते हो तो हमारी वीडियो और लोगों तक भी पहुंसती है और लोगों तक पहुंसती है तो हमें खुशी होती है ज्यादा लोग वीडियो देखते हैं तो अच्छा लगता है सब्सक्राइब बढ़ते हैं और जिन लोगों ने अभी त तो ठीक ही ठीक बन गया है और एक चीज आप इसमें ये करें कि मैंने इसमें यहाँ पर इसको लॉक नहीं किया है तो आप इसको जॉइंट कर लें क्रोशिय से या सुई से क्योंकि यह कभी निकल भी सकता है तो आएए देखते हैं इसको हमने कैसे बनाना है और इसको मैंने दो पार्ट में बनाया है तो आप दोनों पार्ट इसके देखिए एक पार्ट फर्स्ट है और एक सेकिंड है और लिंक भी डिस्क्रेप्शन में मैं इनका लिंक डाल दूगी फर्स्ट में सेकिंड का मिलेगा आपको और सेकिंड में फर्स्ट का मिलेगा तो आ एक चैन हमने एक्स्ट्रा लेनी है तो यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ नो दस प्यारा बारा और एक चैन हम यह बनाएंगे तेहरा इस चैन को छोड़कर हमने अगली चैन के अंदर सिंगल करोश्या हम इसमें बनाएंगे तो यह रो हमने ऐसे ही कंप्रिट करनी है कि देखिए इस रोको मैं कंप्रिट कर लेती हूं अब देखिए हमने अब इस साइड हमने आना है तो इस रोकों हम घुमाकर इधर लाएंगे इसके लिए हमने यहां पर तीन सिंगल करोश्या बनाना है इसी एक के अंदर हम तीन सिंगल करोश्या बनाएंगे और अब हम इसको इस साइड घुमा लेंगे इस साइड गुमा लेते हैं और अब जहां पर हमने सिंगल करोश्या बनाया है जिस जिस चैन के अंदर उसी चैन के अंदर हम करोश्या डालते हुए हमने इस साइड की रोबी कंपलीट करनी है तो देखिए इस साइड हम गिन लेते हैं इसको 2, 3, 4, 5, आच, छे, साथ, आथ, नो, दस, ज्यारह, और एक हम यहाद पर बनाएंगे, ते 12, आफी देखिये हमने यहाँ पर 12 चैन इस साइट बनाई हैं, फिर हम यह बार हम उने चैन बनाई हैं, इस ही चैन के अंदर हूं दो बार सिंगल करोश्या बनाएंगे, तो मेरे देखि Means एक और एक दो दो हमने इस साइट बनाया है अब हम बारा चैन आगे बनाएंगे देखिए एक दो तीन चार पांच छे शे साथ आठ नो दस जारा और एक हम यहां पर बनाएंगे बारा बारा चैन इहांपर बना लिए हम यहां पर यहां व्रा और यह द। घॉमा लेना है इस साइट से इसके घुमा लेना है इस साइड आ जाना है अब हम इस चैन के अंदर डबल करोशिया हम यहाँ पर बनाएंगे तो देखिए इसको हम दो मानेंगे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा और एक हम यहाँ पर बनाएंगे तेहरा यह डबल करोशियम यहाँ पर लेना है यंअ तेहरा हमने यहां पर db करोश्या बनाया है तुछ तेohरां हम यहां अंदर दो बार डबल करोश्यम भिझाऊंगे अब यह देखी यहाँ पर हमारा यह बढ़ा हुआ है इसमें हमने यहाँ पर दो दो करके बनाए थी तो दो चैन हमने यहाँ पर बीच में हमारे पास में है तो इसमें हम एकक सिंगल करोश्या और वो एकक डबल करोश्या हमने यहाँ पर बनाना है तो इसको हम एक और एक यहां पर आएगा चैन मेरे पास बच्छी थी फिह दो के अंदर हमने एक डबल क्रोश्य बनाया है अब इस चैन के अंदर हमने फिर से यहांद डबल क्रोश्य बनाना है तो एक और एक दो दो डबल करोश्य बनाया और बारा चैन हमने यहाँ पर बनानी क्योंकि तेरवी चैन के अंदर हमने दो बार बना दिया है तो अब आप इसको गिन सकते हो एक दो दो तीन चार पांच एक दो पीन जार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा एक यहां लाश्ट में तेरा फिर हमने यहाँ पर तीन चैन बनानी है एक दो तीन और इसको हमेंसे घुमा लेंगे फिर हमने यहाँ पर हर एक चैन के अंदर डबल करुश्या बनाते हुए यहाँ तक जाना है अब आप देखिए आप इसको गिन भी सकते हो अगर आप इसको गिन के बनाएंगे तो इसमें घटेंगी बढ़ेंगी नहीं यह नहीं कि इस साइट ज्यादा हो गई है इस साइट कम हो गई हैं तो यह देखिए यहाँ पर चार हो गई हमारे पास में चा 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, और 14 हो गई अब यहाँ पर ज 6, 14 हमने बनाई हैं तो 14 के अंदर ही हम एक और बनाईगें, यहाँ पर यहं हो गई हमारे पास में 15 अब जो चैन हमारे पास बची हैं इन को हमने भाती सिंगल सिंगल बनाविक यहाँ पर एक दो देखे तीन और एक चार पहले हमने दो बनाई थी इस बार 4 हो गई है क्योंकि एक अफ साइट से बढ़ी है अब इस चैन के अंदर जिसमें हमने दो बनाई है यही वाली चैन के उनदर दो बार हम इसमें फिर से इसको बना लेते हैं दो एक और एक दो ऐसे करके हमने ये पूरे राउंड कम्प्लीट करना है और इसको हमने देखना है जितनी बड़ा हमें कैप बनानी है तो वहां तक हम इसको बना लेते हैं फिर हम आपको दिखाते हैं कि इसको हमने इसमें जॉइंट कैसे करना है यहां से इधर आएगा फिर इधर से इस साइड आएगा फिर इस साइड से इस साइड आएगा इसको हमने ऐसे करके बनाना है यह देखिए हमने 6 राउंड इसमें कम्प्लीट कर दिये हैं यह सात्वह राउंड में हमने यहां पर पंदर्हचेन बना ली हैं 15 क्रोश यहां से पनाई हैं मतलब यहां तक हम यह तक बनांगा आये हैं को अ आपक है अब देखिए जीती रशाएय हमारे पास में है हर इक चेन के इंदर करें डबल करोश्य हमने इसमें बनाना है तो यह देखिए यहां तक हमने 15 चैन बनाई है 15 की बाद यह देखिए इस चैन के अंदर हम दो बार डबल करोश्य बनाएंगे एक फिर इस चैन के अंदर भी हमने दो बार बनाना है यह देखिए दो फिर इस चैन के अंदर भी हमने दो ब कि दो दो बार्स डबल करुश्या बनाएंगे यह देखें ऐसे करके हमने इसको कम्प्लेट करना है यह राउंड हम ऐसे ही कम्प्लेट कर लेते हैं है कि पंदरा हमने इसको कि यहां तक यहां तक हमने बनाना है फिर पंदरा ने यहां से गिनकी यहां तक छोड़नी है कि यह अ Goodness यहीं आपको एक बार दिखा देखती हूं इस चैन के इंदर भी दो वार कि इस चैन के अंदर भी दो वार यह देखिए ऐसे करके हमने इसको 15 चैन छोननी है, तो वो चैन हमने कहां से गिननी है, यह मैं आपको बता देती हूं, हर एक चैन के अंदर दो दोरब भार हमने छोने, यहां से हमने इसको गिनना है, तो यह देखिए, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 15 तक हम इसको लेकर आए हैं, अब यहां से हमने हर एक चैन के अंदर एक डबल करुश्या बनाना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच, उन, चेर, साथ, आठ, नौ, दस, ज्यारा, बारा, तहरा, चोदा, 15, 15 हम इसे बना लिया है और यह हमारे यहां पर कंप्रीट हो जाता है, इसको हमने यहां पर कंप्रीट कर दिया, ऐसे करके इसका यह राउंध हमारा बना है। अब हम इसको कैसे अटेच करना है हमने यह मैं आपको बताती है। अब हमने एक कॉट बनाना है तो उसके लिए एक मीटर लंबी हमने ये वाला रंग कलर की डोरी ली है ये पुरा मैंने एक मीटर किया है इसको और फिर हमने इसको डबल कर लिया है दो पार्ट में हमने इसको लेना है और दो ही पार्ट में हमने इसको लेना है तो अब आप दे अंदर ये वाली डोरी अलग कर देंगे और जो दूसरे वाली है इसको हम अलग करेंगे इसको हम बनाने के लिए ये देखें इस कलर से में धागा लूँगी और इसके ये चार के चार हमने एक साथ निकाल देना है फिर हम ये वाला उपर से डालूँगी में इसको और ये हमने आप आपको काफी बताए हुए है आप चाहें तो उसमें से भी किसी को ट्राइ कर सकते हो तो यह देखिए ऐसे करके हम इसको बना लेते हैं कि देखिए ऐसे करके आप इसको बना लें कि दो कलर मैं क्यूंकि मैंने दो कलर बैक के अंदर लगाए हैं इसलिए मैंने इसको भी दो ही कलर में बनाया है ये वाली डोरी हमने इसको हैंग करने के लिए बनाई है जो हमने बैक को हैंग करना है तंगाना है उसके लिए हमने इसको बनाया है तो आप इसको जितना चाहें उतना बड़ा इसको बना सकते हो मैंने इसको इतना ही बनाया है और एक हम सिंगल धागे से बनाएंगे इसमें हम लिया है लेकिन एक दोरी हमने सिंगल धागे से बनानी है तो वो भी मैं बना लेती हूँ यह देखिए यह एक डोरी हमने सिंगल धागे से बनाई है इसमें सिर्फ हमने एक धागा यह वाला लिया और यह वाला लिया दो धागे से हमने इसको बनाया है अब हमने इनका कहा यूज करना है यह मैं आपको बताती है हाँ अब हम देख्शों को चूंट को छोड़का और यहाँ पर इस चेंग के ने दर, धवल करोश्य बनाएंगे हैं、 this मैं तो संगल करोश्य बना करें और हाफ डबल क्रोशिया भी बना सकते हो तो यह देखिए मैं इसमें डबल क्रोशिया बना रही हूं और इसके अंदर हम जो बैल्ट बनाएंगे तो हमने उसमें आप 8 डबल क्रोश्य की भी बैल्ट बना सकते हो, 9 की भी बना सकते हो और ज्यादा चौड़िया आपने बनानी है तो दस तक सिर्फ आप इसको बनाए आठ से कम ना बनाए और दस से ज्यादा ना बनाए तो आप आठ नौ की बीच में भी इसको रख सकते हो तो ये देखिए पहले में इसको बना लेती हूँ हमने ये पूरी अठारा चैन बनाई है और अठारा में अब आप देखिए एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोश्य बनाए और इसके बाद में इस वाली चैन को छोड़कर इसके अंदर हमने डबल क्रोश्य यहाँ पर बनाना है तो ये रो भी मैं कम्प्लेट कर लेती हूँ तो ये देखिए हमने ऐसे करके इसको तीन डबल हम ये बना लेते हैं पहले तीन डबल हमने बना कर ये आपको दिखानी है तीन रो हमने complete कर ली है अब हमने इसका half करना है और एक चैन हमने extra यहाँ पर छोड़ देनी है यानि कि हमारे पास में 18 चैन है तो 18 में से हमने 8 चैन इस साइड ली है आठ चैन हमने इस साइड ली है और इसको हमने पिछे की तरफ जो belt बनानी है उसमें हम इसका use करेंगे तो यह देखी यहाँ पर हम तीन चैन बनाएंगे और यह वाली चैन छोड़कर इसके अंदर हम डाल कर इसको complete कर लेते हैं जितनी बड़ी belt हमको चाहिए तो यह belt मैं बना लेती हूँ फिर मैं आपको बताती हूँ विए दूसरे साइड की belt हमने कैसे बनानी है हम सिर्फ इसी एक ही साइड की belt को complete करेंगे फिर टीन चैन बनाएंगे इसको हमने साइड हमा लेना है यह चैन छोड़कर इसके अंदर हम अब इस साइड से हम इसको गुआ लेते हैं ऐसे करके हमने इसको बनाना है यह देखिए हमारी यह पूरी belt हमने बना ली है इतनी ही belt हमने इस साइड से भी बनानी है तो यह धागा हम यहीं पर तोड़ देते हैं और इसके बराबर दूसरी वाली यहां से बनाएंगे तो यह देखिए यहां पर हमने इस साइड से यह वाली चैन उठानी है और इसके अंदर हम चार चैन हमने यहां पर बनानी है एक दो ती चार अब हम यहां पर आठ डबल करोशे हमने बनाना है तो देखिए यह दो हम इसको मानेंगे एक चैन को एक इसको दो तीन चार पांच छे यह आठ डबल करोशे हमने यहां पर बना लिया है अब हम यहां पर चैन बनाएंगे चार एक दो तीन चार और इसको हमने घुमा लेना है फिर हम इस चैन को छोड़कर इसके अंदर हमने आठ डबल करोशे फिर बनाना है ऐसे करके इस के बरावर जितना हमने इसमें चैन बनाई है इतनी है चैन हमने यहां पर भी बनानी है तो इसको मैं बना लेती हूँ फिर आपको दिखाना है कि यह अटैच कैसे करना है हमने यह हमने यह दोनों जो स्टेप है तो इनको कंप्लिट कर लिया है और तीस तीस रो हमने इसमें बनाई है तीस रो इसमें बनी है तो अब हमने इसको जैंट करना है तो यह देखिए यह हमारा बैग है और इसके अंदर मैंने यह डोरी डाल दे है डोरी कैसे डाली है यह मैं आपको बताती हूं तो यह इसकी बैक साइड है और बैक साइड पे हम यहां पर इसको अटैच करते हैं यह वाला जो पाठ है तो यह वाला पाठ हमने उपर रखना है और इसका ठीक बीच सेंटर जो है तो यह वाला इसका सेंटर है यह सेंटर हमने यहां पर बीच में रखकर और इसको हम अटैच करेंगे तो इसको अटैच करने के लिए आप चाहें तो आप इसको स्वी से अट attach करेंगे और हमने इसके अंदर एक जो hanging के लिए हैं करने के लिए इसको इसको भी हमने यहीं पर attach करना है यहां आपको दिखाते हूं कि आमने कैसे अटेच करना है तो आब हम इसको यहां पर अटेच कर लेते हैं इसको हमना अटेच ऐसे करके करना है इसको आपने बहुत मजबूती के साथ मैं यहां पर अटेच करना है फिर हम इस साइड से यह हमने सेंटर में मार्ट लगाया था तो इसको हम यहां से खता देगे अब हम यहां पर बीच में सेंटर में आए हैं तो सेंटर में यह वाला जो हैंगिंग बनाया है हैंग करने के लिए तो इसको भी हमने यहां पर अटेच कर देना है इसको हम इसके अंदर फोल्ड करेंगे तब हमने इसके अंदर अटेच करना है यह ऐसे करके हमने इसको दोनों साइड से इसके अंदर डालना है और यहां पर हम इसने इसको अटेच करेंगे यह देखे मैं आपको नजबिक से दिखा देती हूँ, ऐसे करके हमने इसको यहाँ पर अच्छे से अटेच कर देना है, क्योंकि इसमें जब हम इसको हैंग करेंगे, टंगाएंगे, तो इसके अंदर वजन होगा, और यह निकल सकता है, तो इसलिए आप इसको अच्छे से अटेच कर दिया है, और यह हमारी बैक साइड है, देख सकते हो, आप जो हमने लिस्टेप बनाई है, तो इसको हमने अब इसके अंदर, यह देखे, जो हमने रिंग डाले हैं, तो रिंग के अंदर हमने इसको डालना है, यहाँ से हम इसको इसके अंदर डालना है, यहाँ से इससे हमने इसको आप चाहें तो आप इसको भी यहां पर सिल सकते हो और नहीं तो आप इसको ऐसे करकी भी फोल्ड कर सकते हूँ तो यह देखी यह मैंने कि अब हमने इसके अंदर जो इसकी कैप है उपर से जो बनाया था उसको भी हमने एसके अंदर आटैच करना है यह देखी है कि हमने इसकी बनाई थी अब हम इसको उसको भी beOG सेंटर में हम रखेगे लेकीन उससे पहले हमने यह जो लूप लगाया है इसको आप देखेंगे कि इसको हमने कैसे इसके अंदर इसको हम इस साइड करेंगे पहले हमने इसको इस साइड करना है तब हम यहां से इसको हमने लगाना है यह साइड आ जाएगा और यह हमारा हैं करने के लिए यहां से उसका आप धियान करेंगे उसको आपने इस साइड को कुछ करना है दबाना है तब हम इसको इसके उपर से लगाएंगे तो इसको भी हम यहाँ पर अटेच कर लेते हैं देखिए जो हैंक करने अअले दोरी हमारी हमने इसको नीचे की तरफ डा सक किया है और अब आपने इस चीश का दियान देना है कि जब भी आप इसको अटेच करेंगे तो आप अच्छे से यहाँ पर दो तीन बार सिला हिको करक कि इसको अटेच कर लेते हैं आपको नज़दीच से भी दिखा देती हूं जैसे करके हमने इसमें यह देखिए यह हमने इसको अटेच कर दिया है अब हम इसको जैसे इस साइट को लाएंगे तो यह दोरी हमारी उपर आ गई है देखिए और इसको हमने जब ऐसे करके बंद करना है देखिए अब आप इसको अगर डेफरोट करना चाहें तो आप इसको कर सकते हो ऐसे करके हमने इसको बना लिया है इसके अंदर हमने अभी थोड़ा सा काम और है मेरा तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ कि हमने कैसे करना है बहुत सुन्दर बैग ये बना है हमने इसमें ये मैगनेट वाला बटन लगाया है लोक लगाया है तो इसको चुपाने के लिए आप चाहें तो आप इसके उपर मिक्की माउस वगरा के लिए भी ड्रॉ कर सकते हो बना सकते हो इसको लेकिन मैंने इसमें लगाने के लिए फूल बनाया है तो इससे ये छुप भी जाएगा और इससे का नया लुक भी आ जाएगा तो ये भी हम यहाँ पर लगा देते हैं फलार हमने एक छोटा सा मेरे मैंन कर देते हैं तो ये देखिए ये बैग बनकर तयार है इसकूल बैग एक मैम ने बोला था उनकी फरमाइस पर मैंने इसको बनाया है आप इसको यूद कर सकते हो इसको अपने साथ भी आप इसको कहीं ले जा सकते हो चोटा सा बैग है बहुत ही प्यारा सुन्दर बना है ये देखिए इसके अंदर हमने ये मैंगनेट वाला लॉक मैनेस में लगा दिया है देखें ये बैक साइड हो गई ये हैंड करने के लिए है इसको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें पहले तो बलकि लाइक आप पहले करें उसके बाद आप वीडियो देखें तो उसके बाद मैं आप कमेंट करें तो इसके हमने दो पार्ट बनाए हैं तो आप दूसरा पार्ट भी तेंक यू